पिछले एपिसोड में हमने आपको बताया कि अपात्र लोग एसारे में कैसे पात्र हो सकते हैं उसके बारे में आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे अपंग परिवार की दास्ता जो जमीन मालिक होने के बावजूद पिछले आठ सालों से अपने हक का घर पाने के लिए संघर्ष कर रहा है गरिबोंग के विकास के लिए बनाई गई जोपरपटी पुनर्वास योजना से मुंबई में लाखो लोग परिशान है बिल्डर ऐसारे वालों से साठ घाट कर कई लोगों को बेघर कर रही है बिल्डर के धोके के कारण आज एक अपन्ग परिवार पिछले आठ दस सालों से संघर्ष कर रहा है कि उन्हें उनके हक का घर मिल जाए लेकिन हमारे सरकार की लापरवाही के कारण ये परिवार इतना परेशान हुआ है कि मंत्राले में जाकर आत्मदाह करने की बात करा है बता दे कि पेड़ित व्यक्ति का नाम तुलसी रमेश वागेला है जो मुंबई के खार में रहते हैं और जिस जगह पर बिल्डर ने बिल्डिंग खड़ी की है उस जगह के वो मालिक है लेकिन बिल्डर के धोके के कारण आज वो सड़क पर रहने के लिए मजबूर हो गये है सर्वेश जी कुछ दिन पहले हमारे पास एक अपंग परिवार आया था जो एसारे और बिल्डर के कारण इतने परिशान हो चुके है कि वो अपने पूरे परिवार के साथ मंत्राले में जाकर आत्महत्या करने वाले थे लेकिन हमने उनको रोका उनके घर के सारे पेपर्स देखें और हमने उनको आप से मिलने के लिए भी भी भीचा था तो आपको उनके पेपर्स देखने के बाद क्या लगा? उनके पेपर्स देखने के बाद ऐसा लगा कि ऐसा बंबे में कई सालों से मैं सारे में बहुत सारे लोगों को मैं पात्र कराने के लिए या रेंट नहीं मिला बहुत सारी चीजों के मैं काम कर रहा हूँ मगर पहला एक केस मुझे मिला है, ऐसा केस मुझे भी आस तक नहीं मिला था ये केस जो है रमेश तुलसी बागेला, इन्होंने मुझे 14 फरवरी को मेरे को अपना लेटर दिया था First Alpine Foundation एक मेरी NGO है, जो NGO के तहत में लोगों के लिए फ्री में ये काम करके देता हूँ पात्र हो या उनका घर दिलाना आए उनको घाड़ा दिलाना आए जो भी होती है सारे की इशू उसके माद्यम से हम लोग फ्री में काम करके देते हैं, इसके लिए हमारी कई टीम लगी हुई है, हमारे साथ से आप लोग काम करते हैं इसके पीछे कि लोगों को गरीब लोगों को कैसे मिल सके नहीं उन्हें जानकारी नहीं होती है, पेपर की जानकारी नहीं, इसलिए हम लोग इनकी मदद करने के लिए NGO में हम लोग काम कर रहे हैं, और NGO चला रहे हैं इसके लिए special अच्छा आप इनके पेपर के बारे में आपको मैं बता रहा हूँ कुछ पेपर्स भी दिखाऊंगा आपको, 1972 में जो रमेज तुलसी वागेला है, उन्होंने कन्वेंस हुई थी प्रॉपर्टी की, और यह प्रॉपर्टी के पेपर्स हैं, आपको दिखाना चाहूँगा, यह 1972 के हैं कन्वेंस प्रॉपर्टी है, जिसके हिसाब से यह प्रॉपर्टी के ओनर होने के बावजूद, इन्हें 2015 तक अपात्र भी बताया जा सकता है, यह मैं पहली बार देख रहा हूँ, कि जब किसी से लैंड की अगर नहीं हुई होगी, बिल्डर ने कुछ भी नहीं किया, तो यह थे या नहीं थे, समझ में इसमें मुझे कुछ प्रॉपर्टी के अगर बिल्डर नहीं के पास गया होगा, तो इसके बाद उन्हें प्रॉजेक्ट स्टायट किया होगा, यह जो यह जो यह नहीं कि आई हुए, पेपर मैं आपको बताऊंगा, जिसमें कहां बड़े लेवल के स्कैंडल कहां होई है, मैं आपको भी बताऊ होगा, कि यहां पे यह स्कैंडल हुई है, 15 सेक्टेंबर 2005 कुन को एक लवाई दिए थी, यह लवाई की कॉप्टी है, अच्छा, इस लवाई की कॉप्टी में एक और चीज है, कि जिसमें वहां पे उस टाइम बता रहे हैं, सिर्फ 12 रजिदेंसिल टैनेंट थे, अगर उस वहां पे 12 स्टेंट थे, उस टाइम पे यह लवाई उनका कह रहा है, लवाई के हिसाब से वहां पे सिर्फ 12 टैनेंट थे, और आज के डेट में फिर से वापस उसमें 51 टैनेंट हो गए, तो 12 से 51 हुए कैसे, अगर उस टाइम पे, या तो उस टाइम का सर्वे गलत हुआ थ और दूसरा, इसलिए गलत हो सकता है कि लोगों को पात्र करके घर बेचने का काम हो सकता है, इसलिए सेकेंड वाले में यह सब कुछ नहीं है, अब मैं एक और चीज़ आपको बताऊंगा, 2007 में जब जाते हैं, तो यह 2005 के लवाई थी, 2007 के मार्च में, रमेज तुलसी वाग को यह दिया था दो मार्च को, उसके बाद उन्हें फाइनल सीसी दी जाती है, काम करने के लिए जो उनको सीसी दी जाती है, 11 सप्वक्टमब्र 2007 को, अगर दो मार्च को 2007 को किसी की जिसकी लैंड है, लैंड उनने अगर Westा को अबजिक्षन लिया है तो उसके काम नहीं किया जा सकता है तो उसके छे महीने बाद उसको फाइनल सीसी काम करने के लिए पर्मीशन दी कि वो कैसे दी इसका मतलब यह हुआ है कि इसके अंदर भी इसमें धानली हुई है क्योंकि जब तक आप किसी के लैंड की एक्वेजिशन नहीं कर लेते हो अगर माली जैसारे डिकलेर है यहुआ है अगर लैंड की एक्वेजिशन नहीं होती है और जब तक लैंड की एक्वेजिशन नहीं करते हैं ताभ अपका अबर्तक्यHAHA पर कौन सेम्ट होना चाहिए उनर आपके साथ रिडी होना चाहिए तो काम करना है तो आप काम कर सकते हैं, यहाँ पे ओनर अल्लेडी 2007 में अब्जिक्शन दिखा रहा है, और यह 2007 में इनको आपस से इनको फाइनल काम करने की सिसी दी जाती है, उसके बाद 2007 में, में में, बिल्दर कंसर्ट और एग्रिमेंट, उनका बेटा है सुनिल वागेला और एक है रमेश तुलसी वागेला, बाप, पिताजी और बेटे, दोनों जनके नाम पे वो एग्रिमेंट भी करते हैं और इन 2007 में, और एनको नाम है अल्रणी, एक जनका नाम है, पिताजी का नाम है, बेटे का नाम नहीं है, और यहाँ पे अगर 2005 में जब लवाई आ रही है, उसमें 12 मिंबर थे, और 2006 में मैं देख रहा हूँ, उसके अंदर सीधा 51 मिंबर हो जाते हैं, यह कहां से हैं लोग, अचा दूसरा, इसके अंदर एक-एक फैमिली से, एक वागरी फैमिली है इसके, इसमें से पाच-पाच घर, छे-छे घ इसमें पातरता की इश्विक है, कि इन्हों ने जो पातर किये हैं, अब किसी को इलेक्शन आदी पे पातर किये हैं, एक फैमिली के मेंबर को छे-छे घर दिया इन्होंने, तो यह जो पहले वाला, जो नहीं 12 स्टक्चर बताया गया था यहां पे इस ट्रुक्चर को बढ़ 12 था 12 ही लोग थे तो यहां क्यामन लोग कैसे आ लिए 51 यहां पर possible ही नहीं है आना इसका मतलब यह गलत हुआ है और दूसरी बार एक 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 आदमी को रासन काड़ पर भी यहां पात रखी है किसी को light bill पर पात रखी है मतलब एक घर का यहां पर यहां पर पातर की है जो की इसारे के नॉर्मस में कहीं फिट होता ही नहीं है और उसके बावजूद भी यहां पर लोगों को पातर किया गया है illegally या तो बिल्डर ने इसको फ्लैट को बेचा हुआ है या लोगों को डमी लोगों को इसके अंदर जो को इनका पूरेट इसके किये गये हैं इसके अंदर बारह लोगों के अलावा बाकि जितने भी लोग हैं सब illegal और इनके document अगर आप पातरता की देखेंगे तो सब के अंदर जो document है एक ही family के हैं उनको किसी को रासन कार्ट किसी इस तरीके से लोग पातर किया है तो यह एक बहुत बड़ा इसके अंदर है दूसरा मैं आपको और बताता हूं इसके अंदर कि एक उन्होंने जो बिल्डर ने agreement concern करता है May 2007 में और रमेश तुलसी वागेला को लेटर लिखके दे देता है कि यह सारे के norm के इसाब से आप eligible हो गए हो agreement concern करता है 2007 के में में थर्ड में को और 27 मार्च को उनको लेटर लिखता है कि आप पातर हो गए है अच्छा वो जब यहां पे वो पातर हो गए थे तो 2010 में जब सब लोगों को घर दिया गया था तो इनको क्यों नहीं दिया गया अगर यह बिलडर का लेटर है अब आप तो लिखाता हूं यह बिलडर ने लेटर दिया हो गए है यह जो बिलडर है गुरुनानक डवलोपर प्रैपिट लिमिटेट के नाम के जो काम किये है इसके अंदर उन्होंने बोला है कि मैं तुम आल्वेडी एस सारे के नॉम्स के हिसाब से पात रहो और दोनों जनको हम लोग टेनामेंट एलोट करेगी पिता जी को और बेटे को दोनों जनको यह ऐसा उन्होंने राइटिंग में लिख के दिया इसका मतलब है उन्होंने उनके साथ में यहां में 2010 में सारे लोगों को वर दिया गया और इनको घर नहीं दिया गया और आज हम 2018 में हैं जो लैंड डॉनर को आज तक घर नहीं दिया गया तो जो बिल्डर ने लेटर लिख के दिया था कि आगर आप पात्र हैं तो उनको घर क्यों नहीं दिया गया उन्हें आज तक घर नहीं और पात रहने के बावजूद भी इन्हें घर नहीं दिया जा रहा है अच्छा इतने के बात एक और चीज़ मैं बता हूं जरी सर्प्राइज वाली जो बात मैं बता रहा हूं इसमें जो मुझे समझ में आई यहां पर कि रमेज तुलसी वागेला हाई पावर कमिटी उन्होंने अपील किये थे अपील नमर नाइं 2012 में और जब वहां पर उन्होंने अपील किया था तो अपील में हाई पावर ने एक ओ दूसे बात इनको रेंट 8,000 के हिसाब से 10 अब तक पजेशन नहीं देते हो तब तक आपको रेंट यह हाई-पावर का ऑड़र है हाई-पावर की जो कमिटी होती है कोई भी सारे का प्रोजेक्ट होता है उसमें हाई-पावर इस सुपरीब हाई-पावर का जो डिसीजन अगर आपको किसी को अगर हाई-पावर कमिटी जो लास्ट अथरुटी इसके और डिचेर मैन अपने अ इसके चेर मैन है इसमें सियो इसमें जो पांच से छे जो मेंबर होते हैं वहां के लोग जो टॉप लेवल के आई-एस जो आपके इस ताइम रहे होंगे वह उसके मेंबर हो कमिटी में बस अगर उन्होंने ये 55-55 2012 को ओर्डर दिया था और के हिसाब से इनको रेंड दिया जाए और इनको नियुली कंस्ट्रूटर बिल्डिंग में एक और यह ऐसा उनका ओर इनकी और की कॉपी मैं को रिखा है अगर 2012 में इनको ओर दे दिया गया था तो इस ओर को क प्लास्टिक डाल करके नीचे जमीन पर बैठे हुए है और वहां पर रमेज बागेला उनकी पतनी उनके जो बहु है बेटी है जवान लड़की है उस तरीके से वहां पर रह रह रहे हैं खुले में हो और आज उनके साथ में कल कोई हाथसा हो जाता उसके लिए खौन इसका कोई नहीं है तो यहां पर जब हाई पावर के ओर्डर पे भी अगर कुछ काम नहीं होता है तो लोग कहा जाए इसके बात लोगों के पास खतम हो जा रही है मैंने देखा है कि इनके साथ में बहुत बड़ी चिटिंग और फ्रॉड होई है और इसके अंदर सरकार को खुद अस्ता च्यप कर नीच जहिए थी कि आज जितने लोगे सारे से बिडिक्त लोग हैं सिर्फ वही लोग बजार में गूम रहे हैं लोगूं पर पास जा रहे हैं reduction पी मैंने कहा थाकि बहुत सारे लोग इस लाइंग से सूसाइट कर रहे हैं आज इनके बताएए कि इनकी 20-100 क लोग हैं जुन्होंने बिल्डर को पैसा देके मैनेज करके चीप प्रमोटर को मैनेज करके उनको घर दे दिया जाता है और जो एक्चुल आदमी है वह आज भी रोड पर बैठा हुआ है तो इस कंडिशन में इंसान क्या करें उसके सुझाइट के रहां कोई परेया नहीं मिल होते हैं यह सारी तकलिफों की वज़े से लोग आज बेगर होते हैं तो सर जैसे कि अभी आपने कहा कि सरकार इस पर ठीक तरह से ध्यान नहीं दे रहा है हमने जब इनके घर के पेपर्स चेक किया थे तो हमने देखा था कि उन्होंने MP MLA मुख्यमंत्री CEO से लेकर प्रधान उनकी सुनवाई हो और उन्हें उनके हग का घर मिले लेकिन ऐसा उनके साथ होता नहीं है तो ऐसे में पिडिक लोगों को क्या करना चाहिए एक दम बहुत अच्छी बाद आपने कहीं कि जो उनके लेटर सी हैं उन्हीं के लेटर हैं यह उन्होंने सीयों को लेटर लिखा थ जो आँके आमदार हैं होनों को अन्हों लेटर लिखा था मैं सारे लेटर मेरे पास उनने अन्हें उनकी कॉपीया मेरे पास हैं सेला सापको उन्होंने एक ढो process मिले हैं उसके बावजूर्ल मिलकर के भी हो। उसे बैट के भी हूं। उसे मैने बात भी की सारी चीज़ उनुने बताई है। 20 जुलाई 2000 लकव प्रकास मताँची कहां से लेटर आता है। उस लेटर उन्होंने क्लियर लिखाता है कि तकरार दर जो हैं। उनको इसके बारे में डिटेल जो भी चीज़े प्रोवाइड की जाए और मंतरी महोदे का यह जो ऑडर है ऐसा उन्होंने नोटिंग करके सीयो के पास बेज़ा पूँ था और उसके बावजूद भी इनको कुछ नहीं हुआ उसके बाद उन्होंने फिर से 19 सेप्टेंबर 2016 को ग्रे निर्मान मंतरी से फिर मिली उन्होंने उस साहब के सिगनेचर साहब ने उस पर लिखा हुआ है इसमें लिखा हुआ कि तुरंद इसकी जो भी है सद्या उसकाल मुझे पताई जाए उनको इंफॉर्मेशन दी जाए ऐसा उन्होंने इसमें लिखा हु के सेजिया है उन्होंने जो लेटर देने की जो प्रक्रिया है उन्होंने पूरी कर लिए जहाँ जहां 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 जाना चाहिए हर जगह वो जाकर के चली आई हैं अगर यहां पर जब ग्रेन इर्माण मंत्री मुख के मंत्री सब लोगों के पास जाएं लोग अपनी पेपर्स देवें अपनी बात कहें सब कुछ कहने के बावजूद अगर उन्हें घर नहीं मिले तो लोग कहां जाएं हम कह रहे हैं सरकार करें यहां की बहुत अच्छा चल रहा है मुझी जी कहते हैं महाद अच्छी बात है कि सब का सच सबका विकास हो रहा है किस्तों लेकर कोई चली नहीं रहा है बाकी लोगों को उसकी जोगन थी हम लग रहा था thank you यहां पर आइसा हो रहा है कि जो भी है अगर चीप मिनिश्टर ने करवाई लेटर दिया उन्होंने जाकर आई वहां से काम नहीं बुर्ण निर्मान मंत्री जो उनका खाता है अगर उन्होंने दो दो लेटर लिखते हैं और उसके बात भी आई एस ओफिसर वहां के जो सेकर्ट्री है वायतर वहां पे जड़क्टी कलेक्टर हैं उन्लों काम नहीं कर रहे तो आधर उनके लेटर पर कर हें तो अगर ईंके लेटर पर कारवाई ही तो इम IOANET हो सकती है यह Ing till मिनिट काम हे सारे लोगों का एक लेटर वहां से बेज़े सारे imainasuri मत्रालें में दो मिनिट में बहुत सख़्जन की सस्पेंड हो जाएंगे से लिए अगर पावर उन्हें यूज करनी है जब तक वो अपनी पावर को यूज नहीं करेंगे वो कुछ भी नहीं करेंगे तो पब्लिक के साथ कोई नहीं हो सकता हूँ आज यहां पर यहीं हो रहा है कि जो यह तो मंतरी जी उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं अगर लेटर देने के बावजूद अगर आपके लेटर पर कारवाई नहीं हो रही है क्या मजाले सीयो होने दीजिए या सकेटरी होने दीजिए वहां का या डेप्टी कलेक्टर कोई भी वो अंडर ग्रीने मार्ट के अंदर में काम कर रहे है और उनके आर्डर के बावजूद भी अगर उन नहीं मानने को तयार है तो क्या करना चाहिए तो यह हर आदमी क्या कोट में जाए अगर यह गरीब आदमी यह लेडी इसे यह पर्स बेचती है पर्स बेचके और दो रुपया कमाने के लिए उसको खाने के लिए जीने के लिए उसको इतनी तकलीफ है वो कोट में कहां से जाएगी वो कोट में कितने साथ या केक केस लड़ेगी इसके पैसे कौन देने वाला है यह तो सरकार को सोचना पड़ेगा आज जितनी चीज़े हैं सरकार को बहुत तरीके से ध्यान में लाया जाता है मगर सरकार की तरब से अगर यही नकारात्मा पर रवया रहा तो लोगों को सुसाइट करने से हम आप हैं हमें हमारे पास आई हैं हमें बताया उन्होंने मैंने बहुत ठीक है मैं आपकी लड़ाई लड़ूँगा आपको मैं घर दिलाने में जो मेरे से हो सकता है मैं सारा आपको करूँगा मैं पूरी ते कर रहा हूँ जो मुझे करना चाहिए अब यहां पर आगि जो मिनिस्टर के पास जाने के बाद भी अगर काम नहीं हो रहा है लोगों का तो वो कहां जाए अब होम मिनिस्टर से मिल चुकी चीप मिनिस्टर से हो गया उनका स्टेट के होम मिनिस्टर से मिल चुकी ग्रीनेरवाण मंतरी से मिल चुकी पुलिस कमिस्टर से मिल चुकी वहां के यंपी से मिल चुकी हैं आप उनके पास कहां जाएं कहां रस्ता बचा है मिले के लिए कोई जगे नहीं बचिए अब उसके बावजूद हमें सरकार की अगेंस्ट कही साथ में अगर سरकार सारा काम कर ले तो किसी को किसी की मदद करने की क्या ज़रूत है हमारे पास उमेला को आने की कोई ज़रूत ने आपके पास आने की ज़रूत है अगर सरकार काम कर देगे तो मगर सरकारें अपना काम नहीं करती इसलिए लोगों के पास जाते हैं लोगों को उनकी मदद के लिए आगे आना पड़ता है ठीक है सरकारें अगर काम नहीं करेंगी तो हम तो काम करेंगे हमें जितना हो सकता है हमसे इतनी मदद होगी हम उनके लिए करके लिए तो सर आप अभी उनके लिए किस प्रकार से मदद करेंगे और कैसे करेंगे मेरे पास आई थी उनके बाद मैं को लेके हिसारे में गया था हिसारे में वहाँ पे जाने के बाद मुझे पता चला उन्हें मुझे पहा कि आप सर ये पूरा घर उक्क्यूपाई हो गया है उसमें लोग रह रहे हैं जब घर खाली होगा तो हम देंगे जब मैंने पुछा एक खाली केसे होगा तो बोले सर एक खाली कराना पड़ेगा तो बोले एक खाली कौन कराएगा तो बोले सर ये डेपूटी कलेक्टर का काम है हमारा काम नहीं है ये डेपूटी कलेक्टर कराएंगे तो आपने उनको letter भेजा है हमने उनको letter भेजा हुआ है आप उनसे approach करिए और जा करके वो घर खाली करके देंगे हमें लाके चावी देंगे तो उसके बाद हम वही घर देंगे मतलब ऐसा है कि कोई किसी के भी घर में चले जाए रहने के लिए अगर उसको खाली कराना है तो जिसे घर चाहिए उसी को approach करना पड़ेगा भागना पड़ेगा खाली कराने के लिए इसमें एक और चीज़ मैं आपको बताना भूल गया मैं आपको बताओं इसके अंदर 25 लोग 25 लोगों को 33 की नोटिस लगा करके भेजा गया था कि इनको यह इनलीगल लोग है इनको वेकेंट किया जाए बावन लोगों की पहले बारा लोग थे बारा से एक क्यावन हो गये और एक क्यावन में से रिपोर्ट इनकी कह रहे है यह पचीस लोगों को खर काली करने के लिए नोटिस बेचा गया है तो मतलब इसमें मोर्देन 50 पसंट हो अगर खाली करने के लिए का नोटिस बची गई यह मतलब इतने डमी लोग है यह उनका ही पेपर है मगर यह जो उन्होंने लेटर बेची है 2015 में 2015 से 2018 आ गया और ओभी मैं आपको तीन जनवरी 2015 की बात कर रहा हूं और तीन जनवरी आज तीन साल से उपर हो गए मगर इसमें से आज तक 25 में से एक घर भी खाली नहीं हुआ यह खाली कराने का काम पब्लीक का काम है तो सरकार का क्या काम है वहाँ पर डेप्टी कलेक्टर बैटे हैं उनका क्या काम है वह सारे में जो बैटे हुए हैं डेप्टी कलेक्टर उनका क्या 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 मतलब हमें घर चाहिए मतलब वह अपाहिच मैला को घर चाहिए तो वह घर खाली करा है और वह घर काली करा के इनको लाग के चावी दे तो चावी उसको थमाएंगे यह इनकी प्रोसीजर हो गई है उस मेला की यह हाल है आज के फिर मैंने बोला ठीक है अभी कोई आप्शन नहीं है यहां पर आप चले जाएंगे सारे में यही चल रहा है आप गवर्मेंट बहुत सारी बना र रुपे 4 लाग भरो और आप उसी में रगुलराइज जाओगे यह क्या तरीका हुआ अरे पहले उनका घर था क्या वह अपात्र थे क्या उनकी लिस्ट में नाम है क्या अगर वहां पर हई नहीं वहां पर उस आदमी का नाम ही नहीं था कुछ भी नहीं तो कैसे घर में रह स सिल कर दीजे अपना मगर नहीं करेंगे हम क्यों क्यों कि जब यह पात्र भी हुए है उस घर में कैसे चलेगे उनको बेडर हैंड़र करता है जितनी भी फ्लैट है हो हैंड़र किसे करेगा इसारे को करेगा इसारे चावी हैंड़र करती है टेने जो आँके रहने वाले इतनी चावियां दे दिया उसके बाद उस घर में कोई भी जाके रहें हैंगे कोई पता नहीं है तो आपके गोवर्मेंट के गर में पी एपी की जो था उसमें दूसरे कैसे रह सकते हैं और आपने कैसे लोग रह रहें उनके ऑफ़ाइर कराई इसके उपर जितने लोग रह रहें उनके ओपर एफर कराईए केस लगाईए उसारे पूढ़ागे सामान के साथ बाहर फेक सकते हैं आपके पास अथार्टी है सब कुछ है आप कर सकते हैं अगर करने की इच्छा होनी चाहिए अगर दिपार्टमेंट नहीं करते हैं इसका समझ में आता है कि इनका भी कही नहीं उसके अंदर इंवाल्मेंट होने की वजह से वो लोग इतना प्रेसराइच करेंगे ना कुछ करते हैं और न उस पर काम करते हैं सरकार अगर अपना काम करने लगे तो किसी को कोई काम करने की जोरत नहीं है मगर सरकार खुद करना नहीं चाहती है और यहां पर लोगों को अब महिला को उन्होंने बता दिया कि जाकर कर डेपटी कलेक्टर के पास जाओ तुम hearing लगवाओ, वहाँ पर से अगर उन्होंने police protection लगा के खाली करके दे देंगे तो वो घर्ट का चावी जो हमें देंगे वो चावी हमें तुमें देंगे तो ये चावी वो देंगे उनको, मतलब वो महिला जाए भूमे अब, additional के हाँ पे रेस्वारी deputy collector के यहाँ पे और वहाँ पे hearing लगा है, सब कुछ उसको ही करके लाना इनको चावी हमें थमाएगा, तो ये चावी को थमाने वाले है ये तरीका है काम करने के लिए, वो अपाईज महिला कहां से जाएगी फिर भी मैंने उनके साथ में गया मैं deputy collector से मिला, देवरे साब से मैंने बोला, सर, ये छे लोगों की यह रही है, छे लोगो को close करिए छे फाइल तो close करके, आप छे तो flat seal करिए और उसकी handover करेगी चावी, ताकर department को चावी इनके पास आवे, तो वो flat इस महिला को मिल जाएगा तो उन्होंने बोला, ठीक है, मैं फाइल close करता हूँ, उन्होंने फाइल close कर दिये, अभी चुटी पे गया कोई थे, साथ कल आज में आगे होंगे, एक दो चार दिन में उन्होंने order दे दे देगे, फ्लैट को seal करने का, या उनको wagon करने की notice हो जाएगी, फिर police protection लगाया जाएगा, फिर उसके बाद हो गर खाली होगा, खाली होने के बाद जब यह सारे को चावी दी जाएगी, तो इनको चावी दिया जाएगा, मैं मेरी पूरी कोशी से, इस महिला को अब तो यह है, तो यह सारे रहे, या deputy collector हो, या कोई भी department इस बीच में आ जाए, इस महिला को तो मैं घर दिला के ही रहूँ गा, चाहे इसमें कुछ भी हो जाए, चाहे कोई department बीच में मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है, अब क्या हो गया कि जब लोग इतना तरस्त हो गए हैं कि अपने चीज, अपनी नया या अपना घर मांगने के लिए लोग भीकारियों की तरह, आटार ददर साल से भीग मांगे ही है, भीग थोड़ी मांगने हैं, उनका हक है, पहले तो उनको लैंड या कंबसेसर भी government को देना चीजिए, प्लान कैसे पास हुआ उनके उपर, उनके लैंड के उप इनको मैं बहुत जल्ड, मेरे से जतनी कोसिस हो सकेगी, उतना मैं जल्दी इनको घर दिलाने की कोसिस कर रहा हूं इपको सामने से खयेंगी कोई अब हम देखेंगे इसमें बीच में चाहिए जो भी हो मुझे उसके कोई फरक नहीं पड़ता है जब आप किसी के लिए लड़ने जाते हैं इसमें बहुत सारे आजाते हैं लोग अब इसमें बिल्डर आएगा इसमें चीप प्रमोटर भी आएगा बहुत सारे लोग जब करता है तो उसपे एक एलिगेशन लगाओ यह आदमी साइड में हो जाएगा और वो जो महिला है वो जो पेड़ित है जिसको घर में ही मिला वो अपने आप ही अकेली हो जाए वो नहीं चाहते हैं कि वो ही उसकी मदद करें उससे मुझे कोई फरक नहीं पड़ेगा फि इस केस में हमने देखा कि SRA और बेडर के धूके के कारण लोग इतने परिशान है कि उनके सामने केवल आत्मदाह करने का एक ही रास्ता बच्चा है क्योंकि गरीब और बेबस लोगों की मदद करने के लिए कोई आगी नहीं आता लेकिन इस शो के माध्यम से हम हमारे दर्शुकों को बताना चाहेंगे कि आप या आपके आसपडोस के कोई भी व्यक्ती SRA के कारण परिशान है तो वो हमें स्क्रोल पर दिये हुए नंबर पर संपर कर सकते हैं हमारा केवर एक ही मकसद है कि गरीब और बेबस लोगों की मदद करना और उन्हें उनके हक का घर दिलाना ऐसारे से जुड़े अन्य सवालों के साथ हम फिर हाजिर होंगे आप देखते रहेए समेट 24 न्यूज